एक हाथ से बेल दे दीजिए और दूसरे हाथ से ले लीजिए। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि आपने बेल तो दे दी, जमानत तो दे दी, लेकिन उसमें इतनी सख्त कंडीशंस लगा दी, ऐसी ऐसी शर्तें लगा दी कि आदमी दे ही ना पाए। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यही हुआ कि आपने इस हाथ से जमानत दी और इस हाथ से ले ली। ये कहना है जस्टिस बी आर गवई और जस्टिस के वी विश्वनाथन का, जो इन दिनों कानून को, इंसाफ को पटरी पे लाने पे लगे हुए हैं, खास तौर पर जमानत से जुड़े जितने भी मामले हैं। नमस्कार, hello and welcome to the legal observer. मेरा नाम है Manoj Rastogi और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel. Justice B R Gavai और उनके साथी जज इन दिनों बेल इज़ द रूल और जेल इज़ द एक्सेप्शन, इस बात को ग्राउंड रियलिटी पे तब्दील करने में जुटे हुए हैं। जो सुप्रीम कोर्ट का एक ताज़ा मामला है जिसमें एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को रेखांकित किया है और अब इसका फ़ायदा, इस बात का, इस फैसले का फ़ायदा तमाम बहुत सारे ऐसे लोगों को मिल सकता है जिनको जमानत के लिए जमानती ना होने की वजह से ठोकरें खाना पड़ता है। ये जो मामला है, ये एक जनाब हैं गिरीश गांधी, ये इन पे तेरह मामले अलग-अलग स्टेट्स में, उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, इनमें इनके ऊपर इन सारे राज्यों में, उत्तराखंड भी, इन पे तेरह मामले थे, धोखाधड़ी के, फोर ट्वेंटी के, इस तरह के मामले थे इनके ऊपर, ठगी के। अब इन मामलों में इनको ग्यारह मामलों में जमानत मिल गई, लेकिन ट्रेजेडी देखिए कि जमानत मिलने के बावजूद ये जेल में है, जेल से बाहर नहीं आ पाए। क्यों? इसलिए क्योंकि इन्हें जमानत की जो शर्तें थी वो इतनी सख्त थी, इतनी मुश्किल थी, पूरी करना संभव ही नहीं था। तो इनके वकील साहब ने एप्लीकेशन लगाई कि साहब मुझे जो दो मामलों में मैंने जो कंडीशंस है वो पूरी कर दी है। अब कंडीशन दी कि पचास हज़ार का पर्सनल मुचल मुचलका यानी पर्सनल बॉन्ड, तीस तीस हज़ार की दो श्योरिटी, दो ऐसे जमानती तीस तीस हज़ार के वो आपको चाहिए। तो उन्होंने कहा साहब मैं हरियाणा में जो मामला दर्ज है गुड़गांव वाला, उसके लिए तो मैंने जमानती ढूंढ ली, लेकिन राजस्थान में, उत्तराखंड में, पंजाब में और दूसरे राज्यों में तो मैं नहीं ढूंढ पा रहा हूँ, कहाँ से मैं लेकर आऊँगा। तो ग्यारह मामलों में बेल मिलने के बावजूद ये शख्स जो है जेल में थे। गांधी साहब ने तो उन्होंने अपील की और अब सोचिए ग्यारह राज्य, मतलब डॉन ही हो गया आदमी, तो ग्यारह आदमी, ग्यारह राज्यों के वरिष्ठ अधिवक्ता राज्यों के जो अधिवक्ता हैं उसमें एडवोकेट जनरल और असिस्टेंट एडवोकेट जनरल जैसे दिग्गज वकील, वो विरोध कर रहे हैं इनकी बेल का। ये मामला आया जस्टिस बी आर गवई और जस्टिस के वी विश्वनाथन की बेंच के सामने। तो उनकी जो टिप्पणी है, उनका फैसला तो उन्होंने कह ही दिया, टिप्पणी उन्होंने ये की कि भाई ये मतलब आदिकाल से, ये उनके शब्द है कि आदिकाल से ये कॉन्सेप्ट है, प्रिंसिपल है, ये सिद्धांत है कि भाई आप जब बेल दे रहे हो अगर किसी को, आपको लगता है कि भाई वो बेल देने योग्य है उस मामले में और बेल आपने दे दी, जमानत आपने दे दी, तो भाई कंडीशन तो ऐसी मत लगाओ कि आदमी रिहाई ना हो सके, वरना उसका क्या अर्थ हो गया। तो वर्बटम उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल ऐसा मामला है, इतनी एक्सेसिव अगर आप कंडीशन लगाएंगे कि जो आदमी के लिए पॉसिबल ही ना हो पूरी करना, तो ये तो जस्ट ऐसे हो गया कि आपने लेफ्ट हैंड से बेल दी और राइट हैंड से आपने वापस ले ली, इस हाथ से दी इस हाथ से वापस ले ली। ये उन्होंने टिप्पणी की और फिर उन्होंने कहा, इस आदमी को उन्होंने फैसला दे दिया कि भाई आप जो आपका एक पचास हज़ार का आपने पर्सनल मुचलका दिया है और दो श्योरिटी आपने तीस तीस हज़ार के दिए हैं गुड़गांव में यानी हरियाणा में, वही आपके बाकी ग्यारह जो मामले हैं अलग अलग राज्यों में सबके लिए काफ़ी है, बस इसके आधार पर इनको मिल जानी चाहिए। बहुत बड़ी बात है। और उन्होंने कहा अपने फैसले में, जो जज साहब जो विरोध कर रहे थे उनको उन्होंने खारिज करते हुए उनकी आपत्ति को उन्होंने कहा कि देखिए साहब, ये आपको समझना चाहिए, भारतीय समाज को हमें ध्यान रखना चाहिए, जब हम जमानत स्वीकार कर रहे हों और उसमें कंडीशन इम्पोज कर रहे हों तो हमें इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि समाज में किस तरह की स्थिति है, मानसिकता की है लोगों की। जब हम जमानती मांग रहे हैं, आप जानते हैं, ये जज साहब के वर्ड हैं कि समाज में किस तरह का हुआ है। लोन के मामले में आदमी गवाह नहीं बनना चाहता, जमानत नहीं देना चाहता, श्योरिटी नहीं बनना चाहता, गारंटर नहीं बनना चाहता कि कल को मेरे ऊपर आ जाएगा, फिर भी चलो लोन में आदमी ढूंढ ले। आमतौर पर रिश्तेदार ही होते हैं जो जमानती होते हैं। तो बोले जमानत के मामले में, क्रिमिनल ऑफेंस के मामले में तो पहली बात तो जो गुनहगार है या जिसके ऊपर आरोप है, अभी तो साबित हुआ नहीं है, दोषी तो अभी हुआ नहीं है, अभी जमानत ही मिली है, अभी तो मुकदमा चलेगा, वो फिर उसके बाद तय होगा कि भाई ये दोषी हैं, आरोपी हैं, मतलब आरोपी से अपराधी में वो कन्वर्ट हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, तो तब मालूम चलेगा। तो अभी तो आरोपी है। तो बोले कि कोई मानसिकता ये होती है कि कोई नहीं बताना चाहता कि मुझ पर क्रिमिनल ऑफेंस है, लोग छुपाना चाहते हैं, अपने रिश्तेदारों को बताना नहीं चाहते, स्टिग्मा की वजह से, सामाजिक उसकी वजह से, आलोचना या सामाजिक बहिष्कार की वजह से। प्लस बताएं भी तो कौन देना चाहता है, कौन रिश्तेदार जल्दी से आना चाहता है। और फिर इस लेवल पे जो आदमी रहता हरियाणा का है, अब वो राजस्थान में कहाँ से ढूंढेगा, वो उत्तराखंड में कहाँ से ढूंढेगा जमानती, पंजाब में कहाँ से ढूंढ के लाएगा जमानती। तो उन्होंने कहा कि इसका कोई अर्थ नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। ये अगर सुप्रीम कोर्ट कह रहा है, सुप्रीम कोर्ट के बाद तो फिर कोई है नहीं, तो सुप्रीम कोर्ट अगर ये कह रहा है, अपनी निचली अदालतों को कह रहा है, तो उनको इसको समझना चाहिए। और ये वाकई इंसाफ की तरफ, एक ऐसे समाज की तरफ जहां कानून की हम इज्जत करें, डरना मतलब इस तरह का डर नहीं होना चाहिए कि जो आतंक में तब्दील हो जाए। वो डर ये होना चाहिए कि हम कानून माने, ना कि हम रास्ते ढूंढें और ये स्थापित हो जाए कि पैसा है तो कहीं भी कुछ कर लीजिए। ये सबसे आम बात है कि पैसा है तो फिर कानून की क्या चिंता है। तो ये जो बात है ये इस बात को अंडरलाइन करती है व्यक्ति की स्वतंत्रता को, व्यक्ति के मौलिक अधिकार को, फ्रीडम जो जो आर्टिकल 21 में जिसका उल्लेख है, जो इन दिनों बिल्कुल जुडिशरी में केंद्र में है चर्चा में, मानवाधिकार को लेकर के पूरी एक समाज के बदलाव की दृष्टि से इसको देखना चाहिए, क्योंकि जेलें भरी पड़ी हैं, ठुसी पड़ी हैं। कितने कितने सालों से हमारे पास अंडर ट्रायल्स ले लीजिए, दूसरे मामले ले, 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 देख लीजिए। यूपी के लिए बोलना पड़ा सुप्रीम कोर्ट को, बुलाना पड़ा कि बुलाइए, हम मानहानि का दावा करेंगे, बुलाइए कौन है, नाम तक मांग लिए मुख्यमंत्री के कार्यालय के, किसने बोला, किसने स्वीकार नहीं किया। तीन साल से सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि भाई आप डिसाइड करो, जेलों में ठुसे पड़े हैं, क्षमताओं से ज़्यादा लोग हैं, तो पूछ रहे हैं कि भाई जिन जिन को भी रिहा करने के लिए जो एलिजिबल है, अगर उसने एप्लीकेशन नहीं भी लगाई है तो भी आप करिए। वो भी मामला आना है इस हफ्ते, अब जब मांगा गया तो उन्होंने डिटेल मांगी है पूरी कि दो किसने मना किया, टाले जा रहे हैं क्योंकि वो उनकी प्रायोरिटी में ही नहीं है। लिस्ट वर्क मतलब व्यक्ति के क्या मतलब अधिकार अधिकार की कौन सी चीज़ होती है, ये माइंडसेट का फ़र्क है। पुलिस ये सारे मतलब एक पूरा माइंडसेट ही ऐसा है कि आदमी को जो डिटेंशन का, जो जेल में जाने का, जो सुधार का दृष्टिकोण था, वो सुधार का दृष्टिकोण तो है ही नहीं, ख़त्म हो गया। जेलों में क्या होता है आजकल आप देखिए, हम यहाँ सुकेश चंद्रशेखर का नाम ले लूँ तो पता नहीं वो तो मनीष सिसोदिया को भेज दिया उसने मानहानि का दावा, मतलब नोटिस हमें ना भेज दे। तो माननीय सुकेश चंद्रशेखर जी, भाई इसमें बुरा मानने की बात नहीं है, हमें तो खबर देनी है। तो सुकेश चंद्रशेखर जी जेल में रहकर क्या क्या कर रहे हैं, सहारा श्री ने जेल में क्या किया, विश्नोई ने क्या किया, जेलों में क्या क्या हो रहा है, लोग इंटरव्यू देते हैं जेलों से, पैरेलल चीज़ें चल रही हैं, गैंग चल रहे हैं, बिजनेस भी चले जेलों से, तिहाड़ में तो अब वो भी कीर्तिमान स्थापित हो गया। तो जेल जो है वो सुधार के लायक कितनी रह गई है, इस पर भी हमें ध्यान देना होगा, देना चाहिए एक समाज के तौर पे। अगर वास्तव में हम एक ऐसे विकसित भारत की बात कर रहे हैं तो विकसित भारत केवल इकोनॉमी के दृष्टिकोण से विकसित नहीं होगा, जो देश में स्थितियां हैं उन सबको हमें समग्रता से देखना होगा, सबको उसी दृष्टिकोण से होगा। तो ये स्वागत योग्य फैसला है और हमने आपको ये सूचना दी है। बहुत सारे लोगों का शायद इससे भला होगा इस फैसले से। इस खबर के बारे में और इस दृष्टिकोण के बारे में जो गवई साहब की इस बेंच ने फैसले के तौर पे जो उन्होंने दिया है, आप क्या सोचते हैं, हमें अपनी राय से अवगत कराइए।
हमारी वीडियोस यदि आपको अच्छी लगती हो, मुनासिब लगती हो तो उन्हें शेयर करें, लाइक करें, लोगों तक पहुंचाएं और हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो तत्काल सब्सक्राइब करें। अपने जानने वालों को, अपने मित्रों को, उनसे भी कहिए कि सब्सक्राइब करें। हमें आपके सपोर्ट की आवश्यकता है। हमारा ये जो प्रयास है ये व्यक्तिगत प्रयास है और इस तरह के इंडिपेंडेंट एफर्ट्स को समाज के संरक्षण की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि हमारा मिशन है कानून जानिए, कानून मानिए। नमस्कार।